भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jpnadda का कार्यकाल समाप्त हो चुका है और ऐसे में BJP को अब नए राष्ट्रीय अध्यक्ष की तलाश है और इसको लेकर लगातार बैठकें भी हो रही है, लेकिन आधिकारिक तौर पर कुछ भी पुष्टि नहीं की गई है। लेकिन सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि jpnadda के कार्यकाल को खत्म होने के बाद अब जो नए अध्यक्ष को लेकर मंथन जारी है, इसमें ये दावा किया जा रहा है कि BJP अपना अगला राष्ट्रीय अध्यक्ष किसी महिला के हाथों में ये कमान सौंप सकती है और इसको लेकर हाल ही में भारतीय जनता पार्टी की उच्च स्तरीय बैठक हुई है, जिसमें आरएसएस यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के भी कई अधिकारी शामिल हुए थे और ये बैठक गृह मंत्री rajnathsingh के नेतृत्व में किया गया है और दावा किया जा रहा है कि इस बार या तो ओबीसी के हाथों में अध्यक्ष की कमान सौंपी जा सकती है या फिर भारतीय जनता पार्टी इस बार कुछ नया करेगी, क्योंकि इससे पहले कभी किसी महिला ने भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद नहीं संभाला है। और ऐसे में यदि BJP इस बार महिला को मौका देती है तो ये नई पहल होगी, नई शुरुआत होगी, क्योंकि केंद्र में तीसरी बार एनडीए गठबंधन की सरकार बन चुकी है और तब से ही ऐसा चर्चा था कि जब jpnadda का कार्यकाल समाप्त होगा तो इस बार भारतीय जनता पार्टी किसी नए चेहरे को मौका देगी। और अब ये खबर निकल के आ रही है कि इस बार jpnadda के कार्यकाल खत्म होने के बाद BJP की कई अहम बैठकें हो चुकी है। राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर मंथन लगातार पार्टी में जारी है और कयास लगाए जा रहे हैं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी नए चेहरे को मौका तो देगी ही, खासकर इस बार महिला को ये कमान BJP सौंप सकती है। हालांकि ये तो देखना दिलचस्प रहेगा कि वाकई ऐसा होता है कि नहीं, क्योंकि अभी तो ये सिर्फ दावा किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से आधिकारिक तौर पर कोई पुष्टि इस पर नहीं की गई है। रिपोर्ट के अनुसार सूत्रों का कहना है कि अगले पार्टी अध्यक्ष पद के लिए संघ की तरफ से सहमति मिलना भी जरूरी है। बिना आरएसएस के सहमति से BJP कोई फैसला नहीं करेगी। अब जब पार्टी में पहले अहम पदों पर रह चुके दिग्गजों को केंद्र सरकार में शामिल किया जा चुका है, तो भारतीय जनता पार्टी और संघ के पदाधिकारी जमीनी राजनीति के बैकग्राउंड वाले नेता की तलाश कर रहे हैं। हालांकि इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ भी नहीं कहा गया है।
रिपोर्ट के मुताबिक अटकलें हैं कि अगला अध्यक्ष महिला या फिर ओबीसी हो सकता है। इससे पहले कभी भी भाजपा की कमान किसी महिला के हाथ में नहीं रही है। साथ ही आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के अगले अध्यक्ष की दौड़ में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का नाम भी चर्चा में है। हालांकि फडणवीस या भाजपा की तरफ से इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ भी नहीं कहा गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद उनके नाम को लेकर अटकलें और तेज हो गई थी। यानी कि इस बार BJP की जो बैठक चल रही है इसमें कुछ खास और नया निकलकर सामने आ सकता है। कुछ चौंकाने वाला फैसला भारतीय जनता पार्टी इस बार ले सकती है, क्योंकि jp nadda के कार्यकाल को समाप्त होते ही भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद की कुर्सी इस वक्त खाली है और कई नाम ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा रेस में आगे चल रहे हैं। लेकिन हालांकि अभी कोई भी महिला का नाम निकलकर सामने नहीं आया है, लेकिन रिपोर्ट के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि इस बार BJP अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष की पद किसी महिला के हाथों में सौंप सकती है और खासकर भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो बैठक चल रही है उसमें नेता और अधिकारी जमीनी स्तर के नेता की तलाश कर रहे हैं और उन्हें ही वो राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी सौंप सकते हैं, उन्हें ही ये कमान दिया जा सकता है।